पेटीएम के शेयर 70 परसेंट गिर चुके हैं। शॉक और थोड़ा सा ऑब्वियस भी लगा। रिटेल इन्वेस्टर्स पेटीएम में फंस गए हैं और बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन होगा। हेलो फ्रेंड्स, सो रिसेंटली मेरी बिल्डिंग में एक मित्र हैं, उन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा कि पेटीएम के शेयर 70 परसेंट गिर चुके हैं, क्या करूं, उनको एवरेज आउट कर लूं? और ये सुन के मुझे थोड़ा सा शॉक और थोड़ा सा ऑब्वियस भी लगा कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स पेटीएम में फंस गए हैं और बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन होगा। उनसे लगभग 10-15 मिनट का डिस्कशन हुआ और इस डिस्कशन के बाद मुझे समझ में आया कि ये क्वेश्चन तो बड़ा कॉमन होगा, क्योंकि 18,000 करोड़ का आईपीओ था, बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स इसमें फंसे होंगे और यही क्वेश्चन होगा उनके मन में कि करें तो क्या करें, क्या एवरेज आउट कर लें, या फिर कुछ लोग ऐसे होंगे जो एवरेज आउट करते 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 ही जा रहे होंगे और अब उनको लग रहा होगा कि थोड़ा और ऊपर जाएगा तो ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है। सो, वैसे जब इसका आईपीओ आया था तो मैंने आईपीओ पे भी वीडियो बनाया था और उस वक्त मैंने क्लियरली मना किया था कि पेटीएम के आईपीओ में इतनी बड़ी बात नहीं है, इसको छोड़ दें तो ज़्यादा अच्छा।
पेटीएम ने जितने भी you know cashback बांटे हैं ना, अब उसका वापस लेने का समय आ गया है। तो उसने पब्लिक को पहले तो बहुत सारे कैशबैक बांटे, फिर लोगों को लेके आया अपने प्लेटफॉर्म पे, you know पैंतीस करोड़ से ज़्यादा लोग उसके प्लेटफॉर्म पे हैं।
अच्छी बात है, ठीक है, बट फिर भी जाहिर सी बात है इतना एडवर्टाइजमेंट हुआ था तो काफ़ी लोगों ने लिया ही होगा। सो इस वीडियो में उसको हम डिटेल में देखने वाले हैं, लेकिन आंसर सिर्फ यस और नो की बात नहीं है। देखो, मैं यस और नो में अगर आपको बता दूंगा कि हाँ ये यस कर लो या नो मत करो, उसमें आपका फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि यही गलती आप बार-बार दूसरे शेयर्स में भी हो सकता है करो। तो ये जो टॉपिक है सिर्फ पेटीएम को ध्यान में रख के इसको मत देखना, इसको ऐसे देखो कि यार अगर मैं इस तरह की सिचुएशन में आता हूं तो मुझे क्या करना चाहिए और सोचना कैसे चाहिए, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको बस वन लाइन में आंसर चाहिए कि करो कि नहीं करो, तो मेरा आंसर नो है। बट मैं फिर भी उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आंसर यस या नो में ढूंढने की बजाय एक बार ये समझने का प्रयास करो कि आपकी फिलॉसफी क्या है एज अ इन्वेस्टर, और किस तरीके से अगर आपने कोई फिलॉसफी बिल्ड नहीं की है तो एटलीस्ट आप यहाँ से कुछ ले सकते हो और कुछ उसके हिसाब से बिल्ड कर सकते हो, ठीक है। सो सबसे पहले पेटीएम के शेयर को एक बार देखते हैं। सो, सबसे पहले यहाँ से जो इसका हाई था लगभग 1800, एक्चुअली 2000 तक गया था ये, ठीक है, और 2000 पे था कुछ, और अब वहाँ से लगभग 70%, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो, 70% तक क्रैश हो चुका है। अच्छा, जो डिस्कशन की शुरुआत हुई थी यहाँ से, उन्होंने कहा कि यार मेरे पास लगभग 2000 के आसपास का भाव है और अब तो ये 500 आ चुका है, तो यहाँ पे अगर मैं इसको एवरेज आउट कर लूँ इस तरीके से कि ये 700 तक तो जाएगा। उनका ये मानना था कि मैं श्योर हूं, अगर मैं इसको दूसरी पेन लेता हूं, दूसरा कलर लेता हूं, हाँ, उनका कहना था कि 700 तक तो आ जाएगा, फिर मैं बेच के निकल जाऊंगा, यहाँ पे बेच के निकल जाऊंगा। तो आप में से भी काफ़ी लोग ऐसे सोच रहे होंगे कि यार एवरेज आउट कर लेता हूँ, थोड़ा ऊपर जाएगा तो निकल जाऊंगा। मैंने उनसे पूछा आप कितने श्योर हो कि 700 पे जाएगा? तो उनका कहना था अरे यार अब कितना ही गिरेगा, 70% तो गिर चुका है, तो यहाँ से थोड़ा ऊपर तो जाएगा, मैं श्योर हूँ। I am sure आप में से भी काफ़ी लोग होंगे जो श्योर होंगे इस बात को लेकर के। अब मेरा क्वेश्चन एक और है कि जब आपने इसको 2000 में लिया था, 1800 में लिया था, या जितने में भी 1500, 1800, 2000, जितने में भी आपने इसको लिया था, लगभग 2100 पे आईपीओ के आई थिंक आया था, तब क्या आप श्योर नहीं थे? आप तब भी श्योर थे कि पेटीएम तो बहुत बढ़िया कंपनी है, यहां से तो ऊपर ही जाएगी। कोई अनश्योर होकर के थोड़ी लेता है कि यार मैं अनश्योर हूं ये नीचे गिर जाएगा, नहीं, सब लोग सोचते हैं यहां से ऊपर ही जाएगा ना। सो, मेरा क्वेश्चन है, अगर आप भी इस तरीके से सोच रहे हो कि अब तो 1800 का था, वहां से लगभग लगभग आ चुका है 600 के आसपास, 500 के आसपास, एक्चुअली 535 के आसपास आ चुका है, तो यार अब कितना ही गिरेगा, यहां से कुछ ऊपर तो जाएगा ही जाएगा, तो एवरेज कर लेता हूं, करके निकल जाऊंगा। और क्या बेसिस है उसका ऊपर जाने का? आप कह रहे हो कि नहीं मुझे लग रहा है। आपको जो लग रहा है आप उस पर श्योर हो रहे हो, और आप उसी बात की श्योरिटी आपने यहां पे भी दिखाई थी। इन्वेस्टमेंट ऐसे नहीं होती। अगर कोई इस तरीके से सिर्फ शेयर प्राइस देख करके इन्वेस्ट कर रहा है कि अब गिर गया है यहां से तो अब और क्या ही गिरेगा, तो ऐसे केस में आपके पैसे पूरे के पूरे जा सकते हैं, क्योंकि ये यहां से भी गिर सकता है। क्यों? अब इसको समझो। देखो, मान लो आपके घर के सामने एक बहुत बढ़िया दुकान है, बहुत बढ़िया दुकान है, है ना, मिठाई की दुकान है, और वो बंदा प्रॉफिट पे प्रॉफिट दर्ज किए जा रहा है। मेरा क्वेश्चन है, अगर आपको मौका मिले थोड़े सस्ते में उस बिजनेस में हिस्सेदारी खरीदने का, तो क्या आप हिस्सेदारी उसमें खरीदोगे या नहीं खरीदोगे? आंसर बड़ा ऑब्वियस है कि यार इतनी बढ़िया दुकान है, इतना प्रॉफिट किए जा रही है, तो हिस्सेदारी तो मैं वहां पे ज़रूर खरीदूंगा। लेकिन अगर मैं आपको वही कहूं कि वो जो दुकान तो है देखने में बढ़िया, लेकिन लगातार लॉस पे लॉस किए जा रही है, तो मेरा आपसे प्रश्न है कि क्या आप वहां पे हिस्सेदारी खरीदोगे? आंसर है नहीं, है ना, नहीं खरीदोगे ना। एक घाटे के बिजनेस में हिस्सेदारी क्यों खरीदोगे आप? अच्छा, मजेदार बात यह भी है कि वो बिजनेस मान लो 10 साल से वहां पे चल रहा है, टेन ईयर से है वहां पे, दस साल हो चुके हैं उसको, तब तो आप बोलोगे ना कि कोई नया बिजनेस भी नहीं है ये, तो यार बहुत पुराना बिजनेस है। जब दस साल से प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है ये, तो अब मैं इसको यहां से कैसे गारंटी मानूं कि यहां से ये प्रॉफिट हो जाएगा। सो जरा एक बार पेटीएम का सेल्स का एंड रेवेन्यू का ये सब का डेटा देखते हैं, ठीक है। उसके पहले एक चीज़ ये भी क्लियर रखो, कोई भी बिजनेस ओपन करता है एंड ऑफ द डे वो प्रॉफिट ही दर्ज करना चाहता है ना। हर बिजनेस यही चाहता है कि कम से कम यार प्रॉफिट तो दर्ज होना ही चाहिए। और दो चार साल चलो बिजनेस बनाने में चले जाते हैं, दस दस साल अगर जाएं और दस साल तक प्रॉफिट ना आए तो पंगा है ना। सो एक बार पेटीएम का बिजनेस देखते हैं, ठीक है। I am sure आप में से काफ़ी लोग को पेटीएम का बिजनेस मॉडल थोड़ा बहुत तो पता ही होगा। उन्हें उन्हें इतने प्रोडक्ट्स पे काम कर रहे हैं, पेटीएम मॉल से लेकर के, पेटीएम मनी से लेकर के, पेटीएम फाइनेंशियल सर्विसेज वाला पूरा सिस्टम है वो तो अलग है ही है। अब ये कंपनी पहले जब आई थी तो एक लाख करोड़ की कंपनी थी, वन लाख करोड़ की कंपनी थी ये। आज पैंतीस हज़ार करोड़ की बनी है, बची है, यानी कि लगभग सत्तर परसेंट टूट चुकी है। लेकिन जो मेन बिजनेस का ऑब्जेक्टिव होता है वो ज़रा देखते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, सेल्स पे जाता हूँ, तो ये देखो कंपनी का सेल्स जब से ये लिस्ट हुई है तब से ऊपर तो जा रहा है, विच इज़ ओके गुड. दूसरा, लेकिन क्या ये बिजनेस प्रॉफिट कुछ बना पा रही है? ये देखो दो हज़ार क्वार्टर बाय क्वार्टर यहाँ पे इसका सेल्स का डेटा तो बढ़ रहा है, लेकिन घाटा जो है वो भी उसी रेशियो से बढ़ रहा है। दिख रहा है आपको, छह सौ करोड़ का घाटा पिछले क्वार्टर में हुआ है इसका। साल दर साल पे वही अगर आप पॉइंट देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि जहां पे दो हज़ार सोलह में पेटीएम पंद्रह सौ करोड़ का घाटा दर्ज कर रही थी, वहीं पे इसका घाटा अब ये देखो छब्बीस सौ करोड़ का है आसपास, पूरे साल भर में छब्बीस सौ करोड़ का। जब इंडिया में डीमोनेटाइजेशन हुआ था, मैं आपको अपना व्यू बताता हूं, जब इंडिया में डीमोनेटाइजेशन हुआ था पेटीएम उसका सबसे बड़ा बेनिफिशियरी था, one of the biggest beneficiary, biggest beneficiary. Customer acquisition तो इसे चुटकियों में हो गए थे पेटीएम के। उसके बावजूद अगर पेटीएम पैसा नहीं बना पा रहा है, प्रॉफिट नहीं दर्ज कर पा रहा है, तो हम किस उम्मीद पे उस पे और ज़्यादा इन्वेस्ट करें? अगर आपने जो अठारह सौ पे खरीदा है तो खरीदे रहने दो। अगर आपको बेचना नहीं, आपको ये श्योर है ना कि अगर आपको लग रहा है कि नहीं Lokesh मेरा थॉट प्रोसेस थोड़ा अलग है, पेटीएम का बिजनेस मॉडल टेक्नोलॉजी वाला है, वो ए, मतलब अलग अलग जगह से पैसा बना लेगा, आपको ऐसा लग रहा है, तो भाई जब आपको ऐसा लग रहा है तो अठारह सौ में तो आपने खरीदा ही था, आप तो यही सोच के खरीदे थे ना कि अठारह सौ के ऊपर जाएगा, तो चलो बीच में नीचे गिर के जा रहा है तो जाने दो, क्या फर्क पड़ता है, आप उसको ही होल्ड करके रखो। लेकिन नया किस बेस पे ऐड कर रहे हो? कोई तो लॉजिक होगा एज अ इन्वेस्टर आपका। सिर्फ शेयर प्राइस नीचे आ गया इसलिए।
नहीं, ये लॉजिक सही नहीं है। हाँ, आप पूछ सकते हो कि Lokesh फिर कैसे करें, अगर Average आउट करना है तो कैसे Average आउट करें, कुछ तो लॉजिक बताओ। तो देखो मेरा लॉजिक बड़ा सिंपल है। कंपनी अगर अच्छी है, आज इसका लॉस जो है लगभग 2600 करोड़ का हो रहा है, तो आप ये मान के चलो जिस दिन इसका लॉस 1000 करोड़ के नीचे आएगा उस दिन मैं पहली बार Average आउट करूंगा, चाहे आप दो शेयर से चार शेयर से, जो भी आप कन्वीनियंट लगे उतने। फिर उसके बाद इसका घाटा जब और घटते घटते 500 करोड़ पे आएगा तब मैं करूंगा, और जिस दिन जीरो हो जाएगा उस दिन झोला भर लूंगा, और जब एक रुपया प्रॉफिट हो जाएगा एक करोड़ तब तो मजा आ जाएगी। और उसके बाद तो रैली एंजॉय करनी, क्योंकि देखो पॉजिटिव डायरेक्शन में ये जाती रहेगी कंपनी, तब तो Average आउट करने में मजा है। अब ये घाटा पे घाटा बढ़ाए जा रही है, कॉम्पिटिटर इसके अलग है मार्केट में, चाहे वो फोन पे हो, क्रेड हो, जी पे हो, अमेजॉन पे हो, कितने सारे कॉम्पिटिटर्स हैं। कौन से बेस पे ये सबको बीट करेगा? कुछ तो लॉजिक मुझे दिख नहीं रहा है। हाँ, मुझे ये, ये नहीं मैं कह सकता कि ये हंड्रेड परसेंट हार जाएगा रेस में, ये नहीं कह सकता, हो सकता है ये जीत जाए, लेकिन जीतता हुआ कुछ तो दिखे डेटा में। तो आपको जो एवरेजिंग करनी होती है वो डेटा देख करके करनी होती है, ना कि इधर उधर की बात सुन करके। इधर उधर की बात सुन करके कि अरे भाई प्राइस नीचे आ गया, अरे भाई प्राइस तो नीचे आना ही है, घाटा भी तो बढ़ गया है। अब आप सोचो ना, जब ये आईपीओ लेकर के आए 2021 में तो 1500 करोड़ का घाटा था, आज घाटा डबल हो चुका है भाई साहब कंपनी का। आप एक घाटे वाले बिजनेस में क्यों और पैसा डालोगे? कोई सेंस है इस बात में? नहीं ना। तो मेरे हिसाब से अगर आप Average आउट करना चाहते हो तो बिल्कुल मत करो, वो पैसा चाहिए तो साइड में रखे रहो। हाँ, दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में डाल दो। फाइनेंस में आप पैसा बनाना चाहते हो ना कि आपको लग रहा है फिनटेक स्पेस में मेरा कुछ पैसा बनेगा, अरे तो अभी के लिए उस पैसे को बैंकों वगैरह में रखो, चाहे एच डी एफ सी में ले लो या कुछ और बैंक फिनटेक स्पेस में दूसरा देखो जो प्रॉफिटेबल है। एज अ इन्वेस्टर आपकी कोई फिलॉसफी होनी चाहिए कि यार मैं घाटे लगातार घाटे करने कर घाटा कर नहीं रही है, घाटा बढ़ा रही है, ऐसी कंपनियों में Average आउट क्यों ही करोगे? हो सकता है आपको कल को ये दो सौ रुपये में भी मिल जाए, और तभी भी क्यों लोगे जब घाटा बढ़ ही रहा है इस कंपनी का, तो क्यों लोगे जब घाटा इसका कम होने लगे। हाँ, अगर आज ऐसा हुआ होता पंद्रह सौ का घाटा बारह सौ का हो गया होता, फिर हज़ार का हो गया होता, तो मैं बोलता कि यार घाटा अब कम हो रहा है, लगता है इनका जो सेल्स बढ़ रहा है उसकी वजह से इनका घाटा जो है बढ़िया कवरेज आ रहा है, मार्जिन आ रहा है, बट वैसा तो कुछ हो ही नहीं रहा है।
तो कौन से लॉजिक पे कह दूं कि आप इसको एवरेज आउट कर लो। सो, अच्छा, एवरेज आउट कहाँ किया जा सकता है वो मैं आपको बता सकता हूँ, बिल्कुल कहाँ किया जा सकता है। जैसे अब देखो ये वाला एग्जाम्पल, ये वाला एग्जाम्पल देखते हैं बजाज फाइनेंस का। मैं एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, ऐसा कोई रिकमेंडेशन मत ले लेना, ठीक है। इसका सेल्स देखो इस कंपनी का कितना ब्यूटीफुल्ली ऊपर आ रहा है, ठीक है। कोविड के टाइम पे स्टैग्नेंट था, फिर से जैसे कोविड गया देखो ऊपर आ गया। हाईएस्ट सेल्स अभी इसने, इस कंपनी ने दर्ज किया अपना। और जब ये कंपनी, अब प्रॉफिट भी देख लेते हैं ज़रा इस कंपनी का इस क्वार्टर में, हाँ, सो ये रहा इस कंपनी का प्रॉफिट तीन हज़ार सात सौ बावन करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स और दो हज़ार सात सौ इक्यासी का net profit, highest profit ever, मतलब अभी तक का हाईएस्ट प्रॉफिट इस कंपनी ने दर्ज किया बजाज फाइनेंस ने। और यहाँ पे देखो साल दर साल के हिसाब से देखोगे मार्च 2022 में लगभग 7000 करोड़ का, और इस साल लगभग ये कंपनी 10,000 करोड़ का प्रॉफिट दर्ज करने वाली है। यानी प्रॉफिट के मामले में धड़ाधड़ ऊपर बढ़ती जा रही है। और इस साल प्रॉफिट बढ़ गया है, लेकिन शेयर प्राइस का क्या हुआ जरा देखो। शेयर प्राइस जहां पे सात से आठ हज़ार की रेंज में था, आज लगभग छः हज़ार की रेंज में आ चुका है। आज भी आई थिंक इसमें बड़ा गिरावट हुआ है। सो ऐसी जगह पे इसको मैं पाँच साल पे कर देता हूँ तो और क्लियर हो जाएगा, या तीन साल पे कर देता हूँ, ठीक है। सो आप तीन साल के हिसाब से देखोगे तो ये कंपनी ने जैसे जैसे इसका प्रॉफिट बढ़ रहा था, शेयर प्राइस बढ़ रहा था, अब तो और सेल्स और बढ़ा है, प्रॉफिट और बढ़ा है और प्राइस नीचे आ चुका है। तो इसका पीई भी काफ़ी पाँच साल के नीचे के पीई के हिसाब से। तो ऐसी कंपनियों को एवरेज आउट करो जहां पे सेल्स प्रॉफिट बढ़ रहा है, कंपनी आगे बढ़ रही है और शेयर प्राइस किसी वजह से गिर गया तो तो ले लो उसको। अब अगर बिजनेस भी गिर गया, शेयर प्राइस भी गिर गया, तो इसका मतलब थोड़ी एवरेज आउट कर लोगे आप, समझा? सो, उम्मीद है आपको इससे एक थॉट प्रोसेस मिला होगा और आप इसको अपने पोर्टफोलियो में चेक करोगे कि आप कहीं गलती से गलत शेयर्स को तो एवरेज आउट नहीं कर रहे हो और उस चक्कर में आप धंसते चले जाओगे, फंसते चले जाओगे। आप सोचोगे कि 500 से 700 तो आएगा ही, वो देखते देखते 300 चला जाएगा, फिर आप एवरेज आउट वहां पे करोगे कि नहीं 500 तो आएगा ही, फिर वहां से 100 चला जाएगा, क्योंकि आप बिजनेस देख ही नहीं रहे हो। आपको शेयर प्राइस तो सबसे अंत में देखा जाता है, सबसे पहले देखा जाता है कंपनी का बिजनेस, वो चल रहा है कि नहीं। क्योंकि कोई भी कंपनी अगर मार्केट में आती है तो वो ये देखती है कि बिजनेस से प्रॉफिट दर्ज करना है, और अगर कंपनी घाटे में लगातार बढ़ती जा रही है तो क्यों उसको खरीद रहे हो। सामने मैंने बताया ना, अगर आपके घर के सामने एक बढ़िया सी दुकान भी हो लेकिन लगातार घाटे पे घाटा किए जा रही है और ज़्यादा घाटा कर रही है, आप उसमें क्यों हिस्सेदारी खरीदोगे मुझे बताओ? कोई लॉजिक ही नहीं बनता। हाँ, अगर वो प्रॉफिट करती तो आप सोचते कि यार इसमें हिस्सेदारी ले लेता हूँ। ठीक है, उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ सीखने मिला होगा। और अगर हाँ आपका कुछ कमेंट है, कुछ व्यू है, कुछ थॉट प्रोसेस और है, बिल्कुल आपका कोई और भी थॉट प्रोसेस 101% हो सकता है। सो प्लीज़ कमेंट सेगमेंट में बताइएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and जय हिंद।